अगर आप 9 मई को राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस घोषित करते हैं तो देश की सेना, देश के जवान, देश के नौजवान, देश का हर वर्ग, हर समुदाय उस दिन अपने स्वाभिमान को याद करके और धन्य अपने को पाकिस्तान को विरोधी मानते हैं। तो इस दिन याद करके और उनका हाड़ कांप जाएगा, उनका उनका दिल कांप जाएगा इन नाम को नाम को केवल याद करके कि ऐसा भी महावीर भारत में पैदा हुआ था जिसने बरसों तक जंगलों में रह करके घास की रोटी खाना पसंद किया, लेकिन अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार धन्यवाद के पात्र हैं, उन्होंने महाराणा की प्रतिमा लगाई।
किया। हम्म।
वहाँ मनीष मनीष सिसोदिया, दिल्ली में महाराणा की प्रतिमा आज तक नहीं थी, उसने विशाल प्रतिमा लगवाई।
अभी हमारे साथ कुंवर वाहिनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जितेंद्र स्वामी जी हैं और अभी हम इनके पास आए हुए हैं। इनके पिताजी भी महाराजगंज से सांसद रह चुके हैं और कई बार विधायक भी रह चुके हैं। ये कुंवर वाहिनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि वीर कुंवर सिंह का जो किला है, उस किले के जो मेन द्वार है, उस द्वार को तोड़ दिया गया था जब वहाँ से रोड गुजर रहा था, तो जिसके लिए ये लोग काफ़ी लड़ाई लड़े। लड़ाई लड़ने के बाद इनकी जीत भी हुई और अब वहाँ पर गेट बनाया जा रहा है। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सर।
आपके चैनल को भी और आपके दर्शकों को भी हृदय से उन्हें धन्यवाद देते हैं, उन्हें नमस्कार करते हैं और अपने तरफ से माँ विंध्यवासिनी के तरफ से ढेर सारा बधाई देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अभी सामने जो है कुंवर वाहिनी बरसों से अभियान चला रही है,
हम्म। हम्म।
जो राष्ट्र के अस्मिता, राष्ट्र के मान स्वाभिमान के प्रतीक महाराणा प्रताप की जयंती 9 मई राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस घोषित हो।
हम्म। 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 नौ मई को, हाँ, हम्म। हम्म।
इसके लिए लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा पाँच रुपया का टिकट साट करके और रजिस्ट्री के लोगों ने किया माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को,
हम्म। हाँ, हाँ। हाँ। हम्म। मतलब चिट्ठी लिख करके भेजे उनके पास।
जी जी, रजिस्ट्री किया,
हाँ। हाँ।
चिट्ठी, साधारण चिट्ठी न लिखा, एक एक रजिस्ट्री पर पाँच रुपया का मिनिमम टिकट लगा।
हाँ, पोस्ट। हाँ। हाँ, हाँ।
अब सोचिए कि डेढ़ लाख इस तरह के पत्र उनको दिए गए, एक पत्र उनका आया वहाँ से कि डेढ़ लाख के जवाब में।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ।
लाखों लोग उसके अलावे अपने मेल के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से भी लोगों ने आग्रह किया।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
कई स्टेट के लोग उनसे आग्रह करते रहे कि 9 मई को राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस घोषित हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम छुट्टी नहीं चाहते हैं कि उस दिन सरकार देश का कार्यालय जो है, सारी सारे सरकारी कार्यालय या फैक्ट्री इंडस्ट्रीज इसको बंद कर दे, ऐसा नहीं।
घोषित किया जाए। हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
चूँकि इस देश की बात नहीं कर रहे हैं, विश्व में जहाँ भी महाराणा प्रताप का नाम रखिएगा,
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे उनका नाम आप लोगों के बीच रखिएगा, श्रद्धा से
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके प्रति आपका शीश जो है बंधन में झुक जाएगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
क्यों कि वह व्यक्ति अगर प्रभु श्री राम भगवान नहीं होते तो उनसे भी आ, कष्टकारी जीवन, वह चौदह वर्ष वनवास रहे, लेकिन लौटे तो अयोध्या के राजगद्दी पर बैठे और यहाँ के राजा हुए।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन महाराणा
हम्म। हम्म।
इक्कीस वर्षों तक जंगलों में रहे और कभी भी अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं किया।
जंगल में रहकर और लड़ाई लड़ते रहे हम्म।
देश के सल्तनत पर
हम्म। हम्म।
अकबर का साम्राज्य था।
हम्म।
अकबर मात्र इतना चाहता था
हम्म।
कि एक बार महाराणा मुझे बादशाह कह दें और आधे भारत का सरताज हो जाएं, आधे भारत के महाराजा हो जाएं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन यह व्यक्ति
हम्म।
महाराजा बनने से इनकार कर दिया, घास की रोटी खाना पसंद किया।
हम्म। हम्म।
कई लाख सेना उन्हें ढूंढती रही, खोजती रही।
हम्म। हम्म।
यह व्यक्ति जंगलों में रह करके राणा पुंजा जो भील सरदार थे और भामा शाह जैसे दानवीर उनके साथ थे, ताराचंद जैसे भामा शाह जी के भाई उनके सहयोगी थे, हकीम खां जैसा व्यक्ति तो उनके सेना का सेनापति था।
हम्म। हम्म। शाह हम्म। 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 हम्म।
और अकबर का सेनापति कौन था?
हम्म।
तो मान सिंह था।
मान
महाराणा का सेनापति कौन था? तो, तो हकीम खां था।
हकीम। हम्म।
और सभी,
हम्म।
मेरे कहने का यह मतलब आपको था कि इतना बड़ा दिल था उनका कि सभी वर्ग, सभी समुदाय, सारे कौम को आ, ले करके एक बड़ा सा समूह उनके साथ एक आधार था और इतना बड़ा दिल था उनका।
हम्म। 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 हम्म।
हमें लगता है कि जंगलों में रहने वाले वनवासी जो हैं, करोड़ों वनवासी उनको अपना पुत्र मानते थे।
हम्म। बिल्कुल।
इसलिए हम लोग महाराणा को पहाड़ पुत्र भी कहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और
हम्म।
वह अगर आप 9 मई को राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस घोषित करते हैं तो देश की सेना, देश के जवान, देश के नौजवान, देश का हर वर्ग, हर समुदाय उस दिन अपने स्वाभिमान को याद करके और धन्य अपने को महसूस करेगा।
हम्म। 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 तो क्या उनका जवाब क्या आया उधर से म, प्रधानमंत्री जी का?
इस पर कार्रवाई हो रही है।
हाँ।
अभी लगभग उनका दूसरा पाली है।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप 2012 का उनका स्टेटमेंट जरा एक बार खोजवा के देख लीजिए दैनिक जागरण में, जब जब आपको
हम्म। तो क्या बोले थे?
वहाँ सूरत में एक उनके पुण्यतिथि के अवसर पर जब वो मुख्यमंत्री थे गुजरात के, तो एक सभा हो रही है जिसमें लगभग साढ़े तीन लाख से ज़्यादा लोग हैं। वो आपके फेसबुक पर है, ट्विटर पर है। अगले बार योगी जी उसी को शेयर किए थे। लोगों को लगा कि शायद यह इधर बोल रहे हैं। उस समय राजस्थान में कांग्रेस की सरकार थी, हरियाणा में कांग्रेस की सरकार थी और केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, यूपीए गठबंधन की सरकार थी। तो उसमें इनका बयान आया कि एक छोटा सा विज्ञापन मात्र उनका स्मृति शेष में महाराणा प्रताप के राजस्थान और हरियाणा की सरकारों ने विज्ञप्ति निकाली है, लेकिन केंद्र सरकार ने उनको याद करने का काम नहीं किया है। एक स्मृति, एक कोई विज्ञापन नहीं निकाला है। ये छोटा विज्ञापन निकाल करके ये दोनों प्रदेश जो है यह एक कोरम किया है। जो सरकार इतिहास को भुला देगी वह उसका इतिहास मिट जाएगा, ऐसा कहा उन्होंने। हमें तो लगता है कि दूसरा पाली है उनका, दूसरे पाली में लगभग आठ वर्ष उनको हो गए। आठ वर्ष में कभी उन्होंने महाराणा को याद नहीं किया, कभी एक विज्ञापन उनका नहीं निकला राष्ट्र केंद्र सरकार से, न नौ मई को और न उनके पुण्यतिथि के अवसर पर।
बताइए। तो अभी आप क्या चाहते हैं?
तो हम अभी
आप सभी लोग, हमारे देश के लोग, आपके जो जितने भी समर्थक लोग जो हैं, पाँच चिट्ठी लिखे हैं, पाँच रुपए के टिकट लगा करके लाखों लोगों, तो क्या चाहते हैं अभी
जी अभी अभी अभियान चल रहा है। हमारे साथी इस हमारे साथी जो हैं अभी ट्विटर के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से प्रधानमंत्री को, गृह मंत्री को, रक्षा मंत्री को, बिहार के मुख्यमंत्री को, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को, झारखंड के मुख्यमंत्री को, कई प्रदेशों के मुख्यमंत्री को भी आ, मेल कर रहे हैं कि 9 मई को राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस आप घोषित करते हैं।
कि इसी बार घोषित कर दिया जाए? हाँ।
तो विश्व में जो आपके विरोधी हैं, अगर आप चाइना को विरोधी मानते हैं, पाकिस्तान को विरोधी मानते हैं, तो इस दिन याद करके और उनका हाड़ कांप जाएगा, उनका उनका दिल कांप जाएगा इन नाम को नाम को केवल याद करके कि ऐसा भी महावीर भारत में पैदा हुआ था जिसने बरसों तक जंगलों में रह करके घास की रोटी खाना पसंद किया, लेकिन अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं किया, अपने ही भारत माँ की मिट्टी से समझौता नहीं किया।
हम्म। हम्म। समझौता नहीं किया।
कैसा लाल था। तो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार धन्यवाद के पात्र हैं, उन्होंने महाराणा की प्रतिमा लगाई।
हम्म।
वहाँ मनीष मनीष सिसोदिया, दिल्ली में महाराणा की प्रतिमा आज तक नहीं थी, उसने विशाल प्रतिमा लगवाई। दिल्ली सरकार को भी हम बधाई देते हैं और बिहार सरकार को खासकर इसलिए बधाई देते हैं कि उन्होंने राजकीय सम्मान जो है उनके जयंती और पुण्यतिथि पर घोषित किया कि हम राजकीय सम्मान के साथ आ, उनका पुण्यतिथि और जयंती मनाएंगे। मात्र मेरा आग्रह है यही नीतीश कुमार जी से कि जो आपने राजकीय सम्मान शब्द का जो आपने ई किया है, इस्तेमाल किया है, उस जगह पर केवल राष्ट्रीय स्वाभिमान शब्द जोड़ दें, इससे राष्ट्र का स्वाभिमान बढ़ेगा, बिहार की अस्मिता का सम्मान बढ़ेगा। इसलिए इनसे भी मेरा आग्रह है, निवेदन है कि आपने किया है, निश्चित रूप से आप बधाई के पात्र हैं। हम हृदय से आपको बधाई देते हैं कि आप आपने महाराणा को याद किया, महाराणा की प्रतिमा लगाई, महाराणा को राजकीय सम्मान के साथ उनकी जयंती और पुण्यतिथि मनाने की बात कही। हम बंदी नहीं चाहते हैं कि 9 मई को आप कोई बंदी करें, लेकिन पूरे राज्य में जितने भी विद्यालय हैं, जितने भी सरकारी कार्यालय हैं, या जितने शिक्षक हैं, जितने प्रबुद्ध लोग हैं, सब लोगों को एक मैसेज जाएगा कि उस दिन जो जहां है वहीं रह करके महाराणा को याद करे और अपना अपना स्वाभिमान याद करे, उसको लगे कि मेरा स्वाभिमान जिंदा है। इसलिए 9 मई को राष्ट्रीय स्वाभिमान दिवस घोषित।
तो चलिए, महाराणा प्रताप के बारे में आप लोग भी जानते हैं कि वो कितने महान व्यक्ति थे, अपने स्वाभिमान से कभी समझौता नहीं किए थे। आप लोग को क्या कुछ कहना है, आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आप देख रहे थे CKTV India news. नमस्कार, जय हिंद।